नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा, आप देख रहे हैं Medicine king. गाइस, आज हम सेफिक्सो ड्राई सिरप के बारे में बात करने वाले हैं। इसके क्या यूज़ है, इसके बेनिफिट क्या क्या हैं, आप अपने बच्चों को कौन कौन सी कंडीशन में इसको दे सकते हैं, वो आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो गाइस, वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। चलिए गाइस, वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप सबको पता है कि अभी कोरोना का बहुत ज़्यादा संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है। ऐसे में बच्चों को होने वाला फ्लू, जीवाणु संक्रमण जैसे कान में दर्द या कान का बहना, चेस्ट में इन्फेक्शन, ऐसी बहुत सी समस्याएं पैदा हो रही हैं। तो ऐसे में हम आपके लिए एक ड्राई सिरप लेकर आए हैं। अगर आपका बच्चा चार साल के बीच में है समथिंग और उससे नीचे भी है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो गाइस, वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस फेक्सो की ब्रांडिंग है और इस प्रोडक्ट को मेडले बनाती है। जैसा कि आप यहाँ पर लोगो पढ़ सकते हैं। इसका एमआरपी क्या है, तो एम आर पी पैंतालीस रुपये एम आर पी है और आपको ईजिली किसी भी केमिस्ट पे मिल जाएगा। और इसके कंटेंट की बात करेंगे तो स्फिक्सिम है, इसमें Cefixime oral suspension 50 M G में ये कंटेंट आता है। चलिए बात कर लेते हैं इसके आप फ़ायदों के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपके बच्चों को यूटीआई संक्रमण हो जाता है, जैसे कि पेशाब में जलन या पेशाब का रंग जो लाल आता है, तो उस कंडीशन में बहुत ही बेहतरीन ये सिरप है। और इसके इस्तेमाल जैसे कि कान का संक्रमण, कान का बार बार बहना, तो उस कंडीशन में भी आप दे सकते हैं। और अगर आपके बच्चों को चेस्ट इन्फेक्शन है, बहुत ज़्यादा खांसी आती है, छाती में बहुत ज़्यादा कफ जम चुका है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप स्फिक्सिम जो सेफिक्सो सिरप है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे इसका इस्तेमाल जैसे कि टाइफाइड में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, और निमोनिया होना या ब्रोंकोटाइटिस की प्रॉब्लम या किसी त्वचा की एलर्जी या फिर बैक्टीरियल संक्रमण या आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा बुखार आता है तो भी आप सेफिक्सो ड्राई सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऑल ओवर ये अगर आपके बच्चों को इस कोरोना में ऐसे इन्फेक्शन दिख रहे हैं जैसे कि बुखार आ रहा है और सर्दी हो रही है, साथ में चेस्ट में इन्फेक्शन है, बहुत ज़्यादा खांसी करता है, तो आप सेफिक्सो ड्राई सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक बार हम इसको ओपन करके देख लेते हैं गाइस। तो यहाँ पर देखिए इसकी बहुत ही प्यारी सी पैकिंग है, साइड में रखेंगे इसको। और यहाँ कांच की बॉटल में आता है और इसमें स्टरलाइज वाटर आप मिक्स करके इसको बना सकते हैं सिरप को। पानी बॉईल करके फिर इसको इस लाइन तक डाल लें और इसको अच्छी तरह हिलाएं। तो इसके डोजेस हम बता देते हैं आपको। डोजेस के सुबह शाम है पाँच पाँच एम एल, अपने बच्चों को पाँच पाँच एम एल दे सकते हैं आप सुबह शाम। और इसके साथ अगर आपके बच्चों को फीवर बहुत ज़्यादा आता है, आता है तो आप इसके साथ निमोसेट सिरप का इस्तेमाल करवा सकते हैं। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करेंगे तो साइड इफ़ेक्ट हल्की एलर्जी हो सकती है, लाल चकत्ते हो सकते हैं, या आपके बच्चों को दस्त लग सकते हैं, या पेट का फूलना, सिर में दर्द या खुजली होना, या कई बार उल्टी भी हो जाती है इस, इस सिरप से। तो इस प्रकार के आपके बच्चों को इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट देख सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।